हेलो व्यूअर्स, आज हम करेंगे कक्षा दसवीं की बुक लोकतांत्रिक राजनीति, जो कि राजनीति विज्ञान की बुक है, उसके अध्याय एक के सारे महत्वपूर्ण वैकल्पिक प्रश्न जो अधिकतर एग्जाम में आते हैं, अध्याय एक सत्ता की साझेदारी के सारे महत्वपूर्ण वैकल्पिक प्रश्न कर रहे हैं। और इसके बाद इसके महत्वपूर्ण जो दो और तीन नंबर वाले प्रश्न है वह भी हम करेंगे। तो इस प्रकार से हम सामाजिक विज्ञान की संपूर्ण तैयारी करेंगे चैनल पर, जिससे कि आपकी बोर्ड एग्जाम की बहुत ही अच्छी तैयारी हो जाएगी और आपके एग्जाम में हंड्रेड में से हंड्रेड नंबर आएंगे। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें पहला है, श्रीलंका कब स्वतंत्र राष्ट्र बना? श्रीलंका कब स्वतंत्र राष्ट्र बना? तो इसका उत्तर है 1948 में। 1948 में श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र बना था। इसके बाद दूसरा है, लोकतंत्र के लिए आवश्यक है। तो लोकतंत्र के लिए आवश्यक क्या है? धन बल, स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव, अशिक्षा, निरंकुशता। तो इन तीनों ऑप्शन से तो पता चल ही रहा है कि ये वाला सही होगा, क्योंकि धन बल की आवश्यकता लोकतंत्र के लिए नहीं है, अशिक्षा भी नहीं है और निरंकुशता भी नहीं, जबकि स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव होना चाहिए लोकतंत्र के लिए। इसके बाद अगला है, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र है। तो वयस्क मताधिकार की उम्र क्या है भारत में? 18 वर्ष, 21 वर्ष, 24 वर्ष या 26 वर्ष। तो इसका उत्तर है 18 वर्ष। ठीक है, 18 वर्ष के जो भी व्यक्ति है वह अपना वोट डाल सकते हैं, यही वयस्क मताधिकार का मतलब है। इसके बाद ये सामुदायिक सरकार की व्यवस्था किस देश में है? सामुदायिक सरकार की व्यवस्था किस देश में है? लेबनान में, श्रीलंका में, बेल्जियम में या भारत में? तो इसका उत्तर आएगा बेल्जियम में। ठीक है, सामुदायिक सरकार की व्यवस्था बेल्जियम में है, जो कि इस पाठ में बताया भी गया था। अगला है, इनमें से लोकमत के मार्ग में बाधा है। लोकमत के मार्ग में बाधा क्या है? जातिवाद, शिक्षा, जागरूकता या स्वतंत्रता। तो इसका उत्तर आएगा जातिवाद। जातिवाद लोकमत के मार्ग में बाधा है, जबकि शिक्षा, जागरूकता और स्वतंत्रता लोकमत के मार्ग में सहायक है। अगला है, यूरोपीय संघ का मुख्यालय है। तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ है? भारत में, पाकिस्तान में, जापान में या बेल्जियम में? तो इसका उत्तर आएगा बेल्जियम में है। ठीक है, यूरोपीय संघ का मुख्यालय है बेल्जियम में। अगला प्रश्न नंबर दूसरा है, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। इसमें पहला, भारत में लोकतंत्र के संचालन की दो चुनौतियां बताइए। भारत में लोकतंत्र के संचालन की दो चुनौतियां बतानी है, तो इसका उत्तर होगा सामाजिक व आर्थिक असमानता। ठीक है, सामाजिक व आर्थिक असमानता पहली चुनौती यह हो जाएगी, और दूसरी हम यहाँ पर लिख सकते हैं अशिक्षा। ठीक है, दूसरी चुनौती हो जाएगी अशिक्षा। इसके बाद अगला प्रश्न है, श्रीलंका की आबादी में सबसे बड़ा हिस्सा है।
तो श्रीलंका की आबादी में सबसे बड़ा हिस्सा है सिंहली का। सिंहली जो जाति उनका हिस्सा सबसे बड़ा है। अगला प्रश्न है, लोकतंत्र का सबसे अहम परिणाम क्या हुआ? लोकतंत्र जब स्थापित हो गया तो उसका सबसे अहम मुख्य परिणाम क्या हुआ? तो इससे उत्तरदायी वैध शासन, ठीक है, इसका अहम परिणाम हुआ उत्तरदायी वैध शासन की स्थापना हुई। इसके बाद है यूरोपीय संघ का मुख्यालय है तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय है बेल्जियम में। बेल्जियम में है। इसके बाद है बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध हुआ। तो बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध किस देश में हुआ था? तो यहाँ पे श्रीलंका में हुआ था, जो कि हमने इस अध्याय में पढ़ा भी था, श्रीलंका में हुआ था। इसके बाद है यूरोपीय संघ का मुख्यालय। तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय वाला प्रश्न तीसरी बार आ गया है और यह ब्रुसेल्स में है, जो कि बेल्जियम में स्थित है। बेल्जियम के ब्रुसेल्स नामक स्थान पर यूरोपीय संघ का मुख्यालय है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सही जोड़ी बनाइए। तो सही जोड़ी बना देंगे हम। तो सूची अ में दे रखा है, श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र बना, सामुदायिक सरकार, बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध, बेल्जियम में बोली जाने वाली भाषाएँ और श्रीलंका गृह युद्ध का अंत। सूची ब है श्रीलंका, फ्रेंच और डच 1948, 2009 और बेल्जियम। तो सबसे पहला है श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र बना, तो यह बना था 1948 में। इसके बाद है सामुदायिक सरकार, तो सामुदायिक सरकार बेल्जियम में है। बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध श्रीलंका में हुआ था, हमने पढ़ा था अभी। इसके बाद है बेल्जियम में बोली जाने वाली भाषाएँ, तो बेल्जियम में बोली जाने वाली भाषाएँ फ्रेंच और डच। इसके बाद है श्रीलंका गृह युद्ध का अंत, तो गृह युद्ध का अंत हुआ है 2009 में। तो इस प्रकार से यह अध्याय एक satta ki saghedari के महत्वपूर्ण वैकल्पिक प्रश्न है जो कि आपको आने ही चाहिए। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।